हेलो दोस्तों, मैं आज ऐसे khaman dhokla की रेसिपी लेके आई हूँ जिसको बनाने के लिए ना मैंने eno, citric acid और ना ही शुगर का इस्तेमाल किया है। और ऐसा स्पॉन्जी खमन बनाने के लिए हमें सिर्फ दाल चावल की ज़रूरत है। और मैंने इसके साथ Gujarati kadhi की रेसिपी भी शेयर की है। तो ऐसा ढोकला कैसे बनेगा उसके लिए आपको ये वीडियो देखना है। अगर रेसिपी अच्छे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और इस वीडियो को लाइक करें। तो रेसिपी इसकी इस प्रकार है कि घर पे जो भी कटोरी आप यूज़ करते हो उसका मेज़रमेंट करेंगे, उससे दो cup जितने चावल हमको लेने हैं और उसी सेम कटोरे से हम एक cup जितना Chana Dal लेंगे। अभी इनको अच्छे से दो बार हमको धो लेना है अच्छे से, ताकि उसका पूरा डस्ट निकल जाए। फिर इसमें चार cup पानी ऐड करके हम तकरीबन दो से तीन घंटे के लिए इसको भिगोने के लिए रख दें, क्योंकि Chana Dal को भिगोने में थोड़ा टाइम लगता है। फिर दो घंटे के बाद चेक करने पर आपको चावल और Chana Dal एकदम फूल चुके हैं और उसका पानी निकाल के उसको मिक्सर जार में ऐड करना है। फिर उसमें दो बड़े चम्मच जितना दही और आधा cup जितना पानी ऐड करके हमको इनको मिक्स कर देना है। बैटर हल्का सा दरदरा होना चाहिए, जैसे ही पिस जाता है उसको एक बाउल में ट्रांसफर करेंगे। फिर उसमें आधी छोटी चम्मच जितना हल्दी पाउडर ऐड करना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेना है। आज की यूजफुल टिप ये है कि बैटर में अगर पानी ज़्यादा डल जाता है तो इस स्टेज पे आप सूजी ऐड करके कंसिस्टेंसी मेंटेन कर सकते हैं। अभी इनको सात से आठ घंटे के लिए हमको फर्मेंट करने के लिए रखना है और सात से आठ घंटे के बाद आप बैटर चेक करेंगे तो बैटर एकदम फूल गया है और टेक्सचर देखिए एकदम फ्लफी हो गया है। ये हो जाने के बाद आपको इसमें एक चम्मच जितना नमक, एकदम बारीक कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च और थोड़ा सा धनिया और दो चम्मच जितना आपको oil ऐड करना है और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके उसको फेंटना है। फेंटने से क्या होता है कि आपका खमन और ढोकला होता है ना, वो एकदम लाइट बनता है। अभी इनको साइड में रख देंगे और एक स्टील की प्लेट लेंगे और उसको अच्छे से oil से ग्रीस कर लेंगे ताकि हमारा ढोकला चिपके नहीं, और उसको स्टीमर पे रख देंगे गर्म होने के लिए। अभी बैटर में दो चुटकी भर जितना हमको सोडा और थोड़ा सा पानी ऐड करके उसको अच्छे से मिलाना है और आपको अच्छे से दो मिनट तक मिक्स करना है ताकि पूरी सोडा एकदम मेल्ट हो जाए बैटर में। और अभी जो मैंने ग्रीस करके रखी थी प्लेट, उसमें आप पूरा बैटर ऐड करेंगे। उसके ऊपर लाल मिर्च थोड़ा सा छिड़केंगे और तकरीबन 15 मिनट के लिए इसको स्टीम होने के लिए रख देंगे। जब तक ढोकला स्टीम हो रहा है तब तक एक गुजराती क्लासिक कढ़ी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। देखिए बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है इसके साथ। एक बर्तन में दो चम्मच जितना oil, उसमें राई, जीरा, हींग, सूखी लाल मिर्च और बेसन ऐड करके थोड़ी देर भून के उसमें पानी ऐड कर लेना है। फिर उसमें हरी मिर्च, करी पत्ता ऐड करना है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद उसमें हल्की सी हल्दी, थोड़ा सा नमक ऐड करना है। इन सारी चीज़ों के मेज़रमेंट आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, तो आप चेक कर सकते हैं। फिर इसमें मिठास के लिए चीनी और खटास के लिए नींबू ऐड करें।
और मिनटों में आपकी गुजराती खट्टी मीठी कढ़ी तैयार है, जो ढोकला ही नहीं सारे गुजराती आइटम के साथ एकदम परफेक्ट लगती है। और तब तक हमारा ढोकला स्टीम हो चुका है, आप चेक कर सकते हैं, देखिए एकदम क्लीन निकला है मेरा चाकू। और इसको अभी ठंडा होने के लिए रखेंगे तकरीबन 10 मिनट के लिए। और जैसे ही ठंडा हो जाता है इसको हम प्लेट में से निकाल के उसके पीसीस करेंगे। और अगर आपको एकदम इंस्टेंट वाला खमन चाहिए तो वो भी रेसिपी मैंने शेयर की हुई है, उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में या फिर यहाँ पे लिंक आपको शो हो रही होगी, वहाँ पे क्लिक करें, आपको उसकी भी रेसिपी मिल जाएगी। बट ये वाला खमन देखिए एकदम स्पॉन्जी फ्लफी बना है एकदम। अभी तो इसके ऊपर तड़का लगाना बाकी है, उसके बाद तो एकदम खिल के बाहर आएगा। अभी इसको काट के हमको इसका तड़का लगाना है। उसके लिए कढ़ाई में दो बड़े चम्मच जितना oil, उसमें थोड़ी सी राई ऐड करनी है, हरी मिर्च और करी पत्ता ऐड करके जो ढोकले के पीसीस हमने किए थे वो ऐड कर लेने हैं और अच्छे से उनको टोस्ट करना है। और हमारे डिलीशियस स्पॉन्जी स्पाइसी खमन तैयार हो चुका है। आप देखिए इसका टेक्सचर। और आपको गुजराती फूड पसंद है तो आप कमेंट करके बताएं नेक्स्ट गुजराती रेसिपी आपको कौन सी चाहिए, उसकी रेसिपी मैं शेयर करूंगी। एकदम लाजवाब है, आप ज़रूर ट्राई करें अपने घर पे। और इस खमन ढोकले को एकदम खट्टी मीठी कढ़ी के साथ सर्व करें, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है, एकदम माउथ वाटरिंग है ये। और यहाँ पे मेरी रेसिपी फिनिश होती है। अगर आपको रेसिपी में कुछ डाउट है तो let me know in comment box. खाओ पियो खुश रहो, खाओगे नहीं तो जानोगे कैसे। बाय बाय एवरीवन, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।